सबस्कार दोस्तों, आप अपनी स्क्रीन पर यह जो तस्वीरे देख रहे हैं, यह राजिस्थान के कोटा सहर के कोटा बैराज की हैं कोटा बैराज राजिस्थान के कोटा सहर से लगबग एक किलो मीटर दूरी पर बसा है जंबल घाटी परियोजनाओं की सिंखला में चौथा बैराज है गांधी सागरबान, राना प्रताप सागरबान और जवाहर सागरबान में बिजली उत्वाजन के बाद छोड़ा गया पानी राजिस्थान में सिचाई के लिए कोटा बैराज द्वारा मद्य पर्देश की नदियों में बहर जाता है इस बान का काम 1960 में पूरा हुआ था इस बैराज के आसपास का देश से काफी खुशूरत है और कोटा सहर के लोगों के लिए ये आकरसन का मुखे केंद्र भी है अपनी प्राइवेट टेक्सी या आटो बुक करकर आना होगा क्योंकि यहां तक यहां तक लोकल सवारी गाड़ियां आती नहीं है इसलिए आपको अपनी टेक्सी या अपना आटो बुक करकर यहां तक आना होगा जो कि सहर में काफी असानी से मिल जाते हैं कोटा बैराज का कुल जल ग्रहन छेतर करीब 27,332 किलो मिटर स्कॉयर है जिसमें जवाहर सागर बान के नीचे का मुग जल ग्रहन छेतर सिप 137 किलो मिटर स्कॉयर का है नाइब स्टोरेज 99 मिलियन क्यूबिक मीटर है यह एक कंक्रीट स्पिलवे वाला एक अर्थफिल डैम है बैराज बाड और नहर के पानी के बहाओ को नियंत्रित करने के लिए 19 द्वारों द्वारा संचालिट किया जाता है और नदी के दोनों और कोटा के कुछ हिस्तों के ब दिखने के लिए और पानी का भारी परवा जिसमें जाग और पूल के कमपन के साथ इस्थानियन लोगों के लिए विशेश आकसन का केंद्र है बैराज के पास घुमने के लिए अन इस्थानों में कसुवा मंदिर सामिल है जिसमें चार फेसवाले सियुलिंगम भितरिया और बुद्ध सिंग बाफना हवेली और पार्क है जिसे गड़ प्रालेस कोटा भी कहा जाता है ये देखिए कोटा सुपर थलमर पावर स्टेशन जो बिल्कुल बहराज के पास में है आप इसका भी मन मोहगतिरी से अपने कैमरे में कैद कर सकते हैं ये बिल्कुल इस बहराज के पास में है ये देखिए बहराज का द्रिश्चे और ये पुल है जो कोटा सार को दो हिस्वे में बाटता है और अब ही आप ये जो दिर्श्चे देख रहे हैं ये कोटा गड़ पैलेस की है जो की बांद के बिल्कुल पास में है ये आपको इस खिल्ड पर दिख रहा होगा कोटा गड़ पैलेस काफी खुब्सूरत जगा है ये यहां इंट्री के लिए टिकेट लगते हैं करेंगे बांद के में ये लिए रहा है अग्वा है ये लग ऑटो चाँ, ये ले खेंड़ गटी ये लिए चाँ, ये विए ये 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 लिएख बेगा है अख्याँ यडिल